बगवान का दर्शन नहीं किया तब तक बगवान की भगवत्ता का सही अहबो भक्त को नहीं हो सकता बगवान कितनी गृपा करके कैसी कैसी दूरू हो जगा पर भक्तों पर अनुकमपा करने के लिए पढ़ा रहे हैं जैसा इतिहास अभी दुधान जी ने हम लोगों को बताया बगवान भोजन करने के लिए और इतना भोजन करने आ रहे हैं कि उनका नामी भोजन पर पड़ जा रहा है खाकर बगवान खाने वाले बगवान लेकिन भगवान इसमें भी प्रसंद है कि चलो कम से कम इसी रूप में हमारे भक्त ने अपने इर्दय में हमको सांतो दिया आज 1500 के करीब गाउं 120 गाउं को बगवान पहले खाए और अब खाना दे रहे है बोजन दे रहे है बगवान उने की क्रपा से आप लोग सब खा रहे हैं उनका प्रसाद तो ये बगवान बले भी लक्षन है उनकी क्रपा का साक्षात दर्शन यहाँ पर होता है और कलश के अंदर बगवान का दर्शन ये एक दुरलब दर्शन है जो यहां खाकर महादेव में हम लोगों को प्राप्त हुआ हमको बड़ी प्रसंदता यहां पर आकर के हो रही है ठीक है पहले कारिक्रम नहीं था लेकिन भगवान तो जिसको चाहते हैं बुला ही लेते हैं तो हम समझते हैं कि भगवान नहीं हमको बुला लिया और यहां पर बैठा दिया बड़ी प्रसंदता मन को प्रदान की हम चाहेंगे कि और भी भक्त यहां पर आएं और भगवान का दर्शन करके यह जो आलाद इस समय हम लोग प्राप्त कर ला हैं उसको प्राप्त करें पर यकन विभाग से भी बात की जाएगी जो चमूली जीले के विशिष्ट दर्मस्थान है और सब दर्मस्थानों का एक तरीकमापत बनाया जाएगा और उसमें बार-बार जब अपने लोग यात्रा करेंगे तो अपने आप लोग आने लग जाएगी कहने की जरूरत नहीं पड़ते अपने यहाँ नियम है मा जनों ये नगतव सबन था है बड़े-बड़े लोग जिस राष्टे चलने लग जाते हैं बाकी जनता भी उसी राष्टे पर चल बढ़ती है तो इसलिए अपने लोग अभी दर्शन कर लाए हैं इसका ये पक्त बनाएंगे परिक्रमा पक्त और फिर बड़े-बड़े लोगों को प्रेदित करेंगे कि पहले आप लोग यात्रा करिए जब बड़े-बड़े लोग आने लगेंगे तो उनका देखा देखी छोटे मने सामाने लोग भी अपने आप आने लगेंगे प्रेदित हो जाएंगे तो ये भगवान सबके उपर कृपा करें सबका जीवन धन्य हो सबका जीवन मंगल महे हो इस समय आप लोग जैसा की जानते हैं हम चमोली मंगल यात्रा कर रहा है चमोली मंगल यात्रा का मतलब है कि चमोली के हर विप्ति का मंगल हो आप लोग कहेंगे बाखी का मंगल क्यों नहीं कह रहा है बाखी का भी करेंगे लेकिन सबसे पहले जो अपने जादा पास है उसका ध्यान रखना पड़ता है इसलिए सबसे पहले चमोली का मंगल जब चमोली का मंगल होने लग जाए तब उत्राखंड का मंगल जब उत्राखंड का होने लग जाए तो भारत का मंगल और जो भारत का भी होने लग जाए तो भी शो मंगल ये एकरम अपने दोगों में रखा है सबसे पहले चमोली मंगली आत्रा के मात्यम से हम लोग आपके पास आए हैं आगे ऐसे कैसे अध्यात्मी कुपाई अपनाने से खेत्र का मंगल हो सकता है ये पुस्तिका बना करके अपने दूतों के मात्यम से हम घर घर में बेढ़ेंगे आप लोग उसको पढ़ करके उसमें से जो उपाई आप कर सकते हैं उनको अपनाईएगा निसीत रूप से बगवान की टिपा बरसेगी और जमोदिक शेत्र का अब्विदय होगा मंगल होगा आप सब के मंगल के लिए बगवान लिबदरीनाद जी से आशिरवाद उनका आपको प्रदान करते हुए अपने हिरुदय की शुबभावना भी उसके साथ मिलाते हुए यहीं परमस्मेवाणी को विराम दे रहे हैं हर हर महा